वेलकम बाक फ्रेंद्स टु विजन डब्लू बीसिएस विजन डब्लू बीसिएस यूट्यूब चैनल है श्वबाई के शाग होतो डब्लू बीसिएस 2021 के लुखो कुरे डब्लू बीसिएस मेन्स मॉख प्राक्टिस टेस सीरीज जेटा चोल चिलो तार सेट नंबर 40 आमरा आज के डिसकस कुर्भो सेट नंबर 39 आमरा economy पाट्टा के कुरे चलाम paper 5 एर सेम वे थे सेट 40 ते हो आमरा किन्तु economy पाट्टा की confirm कुर्भो औक तो ता जाला जाला हो आम दे चैनल है नो तु न आच्वा हम दे चैनल के subscribe को रेना हो स्वमस्त यूट्यूब क्लासे एर फ्री PDF नोट्स अवेल कर अर जुन्नों आमादेर ओफिशियल विजिन डब्लूबी सीस आप के गूगल प्ले स्टोर थीके इंस्टॉल कोरे नाओ, दाउनलोड कोरे नाओ अमादे टेलिग्राम चैनल आछे, शेखा ने तुम्रा जॉइन हुटे पारो, शेखा ने तुमादेर के वेस्ट बिंगॉल रिलेट श्वमस्त गवर्मेंट इग्जामिनेशन इर जुन्नों गुरुत पुन्नों मेटेरियल्स, डेली क्विजिस आज वल अज नोटिफिकेश अर इंस्टीशन, कोन और इंस्टेशन गॉर्मेंट खालशनम ऑइचे बनके प्हा ने तुम्रा एर जोन्नों, दोर depends हिड्वजिर्ए बार सेटब इर सेटब आ ओरो, वेड्वार् के सेटब कोरें. पिक प्रिम्हेर थालसित के कि अर्गनिज़ियन नेस्ट्रीन echt सा web रूपी307 इंट मों स्पिन्समिनम्स्ट्री यह भी रायद स्थर्डुन अड़्िविज़्यूब रेकर फ्र? अर्गनिल्सने इंसटूशङ के व्हर मों शोडी गुत्तर होबे, option B that is Central Vigilance Commission Central Vigilance Commission, Banking Fraud गुलोर के अटकन और जुन्नों Banking Fraud के investigate कोर और जुन्नों एक्टा advisory body set up कोरे clear, moving on which of the following is seen during stagflation stagflation ने शो मोई, एई चाट टे condition ने मोद दे कौन condition के दाखा जाए option 1, high cash reserves option 2, high inflation option 3, high unemployment or option 4, low fiscal deficit stagflation ने शो मोई, एचार्टे condition ने मोद दे कौन condition दाखा जाए absolutely the right answer is option A that is 2 and 3 that is stagflation ने शो मोई, inflation ने बशी थाख बे whereas, unemployment ने बशी थाख बे low fiscal deficit जुदी थाख तो ता होले government टेर का छे तार मानी होत तो जाट government टेर का छे revenues आचे शेटा बेशी आचे तो यह मोन जुदी situation थाखे ता होले उज सिचुएशन ने इंफ्लेशन टाके कांट्रोल कारा जेते पारे बाए employment प्रोवाइड कारा जेते पारे तो दाट कंडिशन विल नॉट लीट तो तो बेशी तो इंफ्लेशन आटो बेशी हो बेना बट स्टाक्फ्लेशन एर खेत्रे अग्दम यूल टो हाए money अनेक बेशी थाके liquidity अनेक बेशी थाके market ए as well as unemployment अनेक बेशी थाके जारकारो ने inflation ताओ अनेक बेशी बेडे जाए clear moving on which of the following is referred to as a paper tax paper tax का के बॉल आ होई option A gift tax option B income tax option C wealth tax are option D both gift and wealth tax paper tax का के बॉल आ होई so absolutely the correct answer will be option D that is both gift and wealth tax gift and wealth tax दूतो की अमरा paper tax बुली clear moving on global economic prospect report is prepared by global economic prospect report के prepare कोरे option A IMF option B WEF option C World Bank are option D IFC की अभी राइट अंसर which organization publishes global economic prospect report अफ्शा की रीडार अंसर अजर रोनी रीपोर्षाण के रीडार अंसर अजर्टा हमे there option C that is World Bank World Bank प्रृथ्टेक बॉच्र Global Economic Prospect Report प्रपेर कोरे moving on which are the following constitutes as invisibles in trade अक्टा ट्रेड ए कौन जीनिष्टा इन्विजिबल था के? Option A, Organized Sector Goods, Option B, Services, Option C, Smuggled Goods or Option D, Goods Bought in Credit. ट्रेड ए बाइकनोमी थे इन्विजिबल्स, विच तिंग और विच प्रडुक्त इस तर्म्ड आस इन्विजिबल इन ए ट्रेड. चोटी गुत्तो टो होए जावे, Option B, Services. Services के आमरा इन्विजिबल्स बोले ट्रेड कोरी, because Services प्रोवाइड कोराटा, एक्टा एकनोमी थे बाइड ट्रेड इस, Services प्रोवाइड कोराहा है, शेटा कोखोनो, किन्तु, हाड फेजे बाइड आमरा बोलते पारी, त्याखा जाएड आया, that's why it is known as Invisibles, clear? Moving on, Which of the following expenditure doesn't form a part of revenue expenditure? कौन expenditure के आमरा, एचाटे expenditure हेर मुद्धे, कौन expenditure के आमरा revenue expenditure एकाउन कोरीना? Option A, grant given to a state that will now be used for capital formation or creation. Option B, interest payments. option C, subsidies or option D, defense क्या बाराइट एफ़ एफ़ एंसर which of the following expenditure doesn't form a part of revenue expenditure should we go after option D, defense defense expenditure का कुछ हो एफ़ एफ़ एकालकूलेट का राएपना similarly defense expenditure is not calculated as a planned expenditure also okay moving on which of the following statement is not true about white ATMs 8 अब आप्टेम्स दें पून सतेम्न गुलो शोठीक नॉए 1st statement यह दो नॉट अव बाक्न लोगो 2nd option is 2nd is operated by parent banks and their affiliates 3rd statement 1st white bank ATM was started by SBI i.e. State bank of India की आपे राइड अंसा फ्रेंट which of the above statements is not true regarding white ATMs absolutely that is 2 and 3 white ATMs bank लोगो थाके ना एक दुमी राइट एह statement है while the other two statement that parent bank और affiliate white ATMs के operate कोरे while SBI प्रोथम white bank ATMs चा स्टार्ट कोरे चलोई दूटो statement ही तु भूल अचे clear? moving on recently Canara bank was merged with which bank? recently Canara bank के कौन banker साथे merge कोरा होई चलो option A, syndicate bank option B, oriental bank option C, bank of India or option D, Yuko bank किया भे राइट आंसर? so absolutely the right answer is option A, syndicate bank recently जोखन government of India that is finance ministry merging of bank announce कोरे चलो तुखन syndicate bank के merge कोरा होई चलो sorry Canara bank के merge कोरा होई चलो with syndicate bank clear? moving on a committee was formed to oversee the working of fiscal responsibility and budget management act FRBMA act that is fiscal responsibility and budget management act तार working के देखार जोनो भा working टाके study कोरा होई जोनो एक्ट कमिटी एर formation कोरा होई चलो एक कमिटी एर chairman के चलेन option A, C, Rangrajan option B, N.K. Singh option C, Suresh Tendulkar and option D, Sanjay Mitra who was the chairman of the committee formed to oversee the working of fiscal responsibility and budget management act the Suresh Tendulkar option B, that is N.K. Singh N.K. Singh एर अध्धक्षता ते बा chairmanship है एक कमिटी एर formation कोरा होई चलो and presently N.K. Singh is the chairman of 15th finance commission of India clear, moving on what is the full form of UMPP UMPP is full form की option A, ultra mega power project option B, unit measurement project per capita option C, unit of measuring power projects and option D, ultra mega power per capita UMPP is full form की so, शोडिक उत्तर हबे option A, ultra mega power project A question to out of the box question छिलो either on a question दिये दाया मेंजे तो जुदी either on a question answer ना जानो best suggestion will be skip the question negative marking कोरार थीगे भालो E question टाके skip कोरे दियो जुदी E question answer टा भालो काज था के okay anyways UMPP एर फुल फाम हुद छे ultra mega power projects moving on consider the following about GI tag GI tag रभा परे तीन टे स्टेटमेंट दावा चे consider करो that कौन ए तीन टे स्टेटमेंट मुद दे कौन स्टेटमेंट इसकूलो correct option first statement they grant protection to the farmers who cultivate the product once it is accorded third statement Odisha has highest number of products under GI tag ही तीन टे स्टेटमेंट दे कौन स्टेटमेंट गूलो correct आचे option तो मादे स्रमन आचे तरदरी answer तो जानाऊ so absolutely the right answer is option C that is 1 and 2 1 and 2 is correct दाखो Odisha और काचे highest number of product नही while GI tag GI tag जुदी कौनो agricultural product के द्यवा होे ता होले एटा एक धरोने protection प्रोवाइट कोरे to that farmer who cultivate the product as well as GI tag के protection प्रोवाइट कोरा है बाइटलेक्टुल प्रोपर्टी राइट्स रिजीम इनलेक्टुल प्रोपर्टी राइट्स प्रीघीम क्वेनी काश्यू अचे शिटा के G.I.T.A.G. देवा है चिलो clear moving on what is the meaning of blue chip stocks? blue chip stocks सर माने टा की हॉए option A, stocks of companies which have become bankrupt option B, stocks of companies which have sound financial performance option C, stocks of companies that have investment only in real estate or option D, stocks in companies that is a public limited याभी राइड़ अचे, blue chip stocks का के बॉला हाई absolutely the right answer is option B, that is stock of the companies which have sound financial performance फालो financial याइड़ पर्फॉर्माने याइ company stocks गुलोर था के ओई दोरोने stocks के अम्रा blue chip stocks बॉली clear moving on what is bottleneck inflation? bottleneck inflation का के बॉला हाई option A, when supply falls drastically but demand rise remains the same option B, when demand falls drastically and supply remains same option C, when demand rises drastically and supply remains same and option D, when supply rises drastically but demand remains the same bottleneck inflation ता होले का के बॉला हाई option B ते की बॉलचे, when demand falls drastically and supply remains same जोखन demand को में जावे, supply same था बेता होले inflation तो होईते ही पारे न demand नहीं तो inflation की कुरे होगे second बॉले चे, when demand rises drastically option C बॉले चे, demand जोखन बेशी होए जाए और supply सेम थाके and option D बॉल चे, when supply rises supply बेशी होए जाए औनेक बेशी होजाए किन्तु demand सेम थाके जोखन demand सेम थाकवे supply अनेक बेशी थाकवे supply surplus थाकवे जोखन ओए inflation होवर स्वंभावना किन्तु अनेक कौम थाके तो बॉले BRD के तो आमरा एगंती के eliminate कुरते ही पारी तो बॉले शोटी उत्तोटा होवे A, B, B, A, C, A और मुद्दे और राइड अन्सर इस option A, that is जोखन supply fall कोरे जाबे supply कोमे जाबे drastically कोमे जाबे supply था किन्तु demand जोखन सेम थाकवे ओई situation थाकवे bottleneck inflation clear moving on what is the meaning of term base rate base rate काके बॉला होई option A, rate at with schedule commercial bank lend to foreign institution option B, rate at which schedule commercial banks will lend to borrowers option C, rate at which schedule commercial banks will lend no loans to the borrowers or option D, rate at which schedule commercial banks will lend loans to the government only base rate थाहले काके बॉला अच्छे चाट्टे option है मुद्दे की होबे right answer absolutely friends और शोडिगुत्तर दिये चोडिगुत्तर होबे option C, that is rate at which schedule commercial bank will lend no loans to the borrower base rate माने शोप थीके lowest rate of interest थागवे एही rate थीके कौमे कोखोनो कोनो bank loan provide कोरवे कोखोनो शोप थीके lowest interest rate थाग भे शोडिगुत्तर होच्छे option C moving on which are the means of deficit financing that a country can exhaust which are the means of deficit financing deficit financing के की को fiscal deficit के की कोरे finance कोरते पारे act a country option A external aid provide को option B external borrowing option C printing of currency option D all the above जोखोनी आम रा budgeting and deficit financing ता पोड़ीश तोखोनी तो मी शोजा कोरे दावा आचे नितिन सिंहानिया सरे बोईते हो दावा आचे option D that is all the above आम रा a country deficit fiscal deficit के finance कोर और अन्नो कंट्री थी के aid निते पारे अन्नो कंट्री थी के अन्नो कंट्री थी के अन्नो कंट्री थी के institution थी के बोरो कुरते पारे money while currency के वो print कुरते पारे यह तीन्ते मद्दमी किन्तु deficit financing कोरा जेते पारे moving on in economic parallelence what is referred as bad bank bad bank option A another bank option D a bank which is under the RBI guidance bank bad bank का के बोला हुए एटा एकुष एर जे आमदेर budget है चलो एकुष बाइश जे budget ट्वे आना हुए चलो by Honorable Finance Minister Nirmala Sitaraman शेका नी bad bank है कौथा बोला हुए similarly 2020 year budget है हो कि इंतु bad bank है कौथा बोला हुए तो शोड़ी गुत्तोर होँए option C bad bank एई धारोनेर bank जे अन्यों बैंकेर bad loans गुलो के purchase कुरे ना है शेई धारोनेर bank के बोली bad bank bad loans माने ओई धारोनेर loan जे खंती क्या recovery होच्छे ना तो ओई धारोनेर loan गुलो के आमरा बोली bad loan और एई बाद लोन जे बैंक गुलो किने ना है शेई धारोनेर bank के आमरा बोली bad bank clear moving on Roshni scheme is associated with which sector Roshni scheme कौन sector जाते associated option A training tribal youths option B financial aid to minority students option C provide skill training to student passing out from ITIs or option D provide employment opportunities to student passing out from government aided schools कि अबराद एंसर फ्रेंट absolutely Roshni scheme is associated with training tribal youths Trifid Trifid is launched and the aim of the scheme is to train tribal youths clear moving on consider the following statement about Ujwala Yojna Ujwala Yojna इर बैपरे दूटो statement दावाज है तुमाँ इरक identify कुरते हुए that ए दूटो statement is correct first statement it is applicable to both APL and BPL families and second women will be the beneficiary of in this scheme ए दूटो statement है मुद दे कौन statement गुलो correct आशे regarding Ujwala Yojna आशे सोटी गुटोटोटा की आवे friends absolutely the right answer is option A that is only to women रा beneficiary थाक बे शुदू women देरके schemeर लाभ प्रोवाइड करा है and this is applicable only to BPL families not to APL families APL families देरके प्रोवाइड करा है स्कीम टा free LPG connection प्रोवाइड करा जे योजना आटा आचे योजना आचे योजना क्टा की बॉला है उजबला योजना ये टा 100% centrally finance scheme central government scheme clear moving on corporate tax is imposed by which government corporate tax कोन government impose करे option A union government option B option C union and state government or option D corporate tax is imposed by which government दागो जे धरोनेर question गुलो ते question नही आंसर था के किन्तु की बोले चे corporate tax is imposed by which government जोखन government चोले option D that is RBI ETA M नी बात चोले गालो आइदर A, B, C होबे corporate tax के आमरा corporation tax हो बुली तो एई जिनिस्टा आमरा जुदी budget टा एक्टु भालो कोरे पोड़े था की ताहो लेगी question टा कुड़ते पर भो एक्टु जुदी आमरा taxation topic टा economy एर भालो कोरे पोड़ लेओ एटा अमरा कुड़ते पर भो corporate tax impose as well as collect कर आ होए by the union government किंद्रो शॉर कार corporate tax के इंपोजो करे as well as collect करे moving on last question of the day दुर्गापूर steel plant was established with the assistance of दुर्गापूर steel plant के कौन country कौन country एर assistance से established कर आ होचलो by the help of which country was the दुर्गापूर steel plant established option A USA, option B Russia, option C Germany option D Britain क्या दुर्गापूर आ होचलो दुर्गापूर steel plant टा के establish कर आ होचलो with the assistance of Britain right answer is option D clear तो यह question कुलो होचलो आज के सेट आ इखाने complete कौला हम next set है आमरा history paper 3 टा के cover कौर बो paper 3 है history part टा के so till that time all the very best meet you in the next class study hard thank you Jai Hind